विभिन्य देशों के प्रतिनीदिगन, उद्योग जगत के महनुभाव, देवियो और सजनुद। देव भुमी उत्राखन में आकर मन धन्य हो जाता है। कुछ वर्ष पहले, जब मैं बाबा केदार के दर्शन के लिए निकला था। तो अचानक मेरे मूँ से निकला था कि 21 सदी का ये तीसरा दशक उत्राखन का दशक है। और मुझे खुशी है कि अपने उस कथन को मैं लगाताव चरीतार्त होते हुए देख रहा। आप सभी को भी इस गवरव से जुड़ने के लिए उत्राखन की विकास यात्रा से जुड़ने का एक बहुत बड़ा आउसर मिल रहा है। बीटे दिनों उत्तरकाशी मैं टनल से हमारे स्रमीत भाईयों को सुरुचित निकालने का जो सफल अभियान चला उसके लिए मैं राज्यसरकार समेत सभी का विशेस तोर पर अभिनंदन करता ह। साथ्या उत्राखन वो राज्य है जहां आपको डिविनी की और डेवलप्मेंट दोनों का अनुभव एक साथ होता है। और मैंने तो उत्राखन की भावनाव और संभावनाव को नीकट से देखा है। मैंने उसे जीया है। अनुभव किया है। एक कविता मुझे आदाती है जो मैंने उत्राखन के लिए कही थी। जहां अंजुली में गंगा जल हो। जहां अंजुली में गंगा जल हो। जहां हर एक मन बस निश्चल हो। जहां गाउं गाउं में देशवक्त जहां नारी में सच्चा बल हो। उस देव भूमी का आशिरवार लिए मैं चलता जाता हूं। इस देव भूमी के ध्यान से मैं सदा अधन्य हो जाता हूं। है भाग्य मेरा सव भाग्य मेरा मैं तुम को शीस नवाता हूं। साथियों सामर्थ से भरी ये देव भूमी निश्चित रुप से आपके लिए निवेश के बहुत सारे द्वार खोलने जा रही है। आज भारत दिकास भी और दिरासत भी जिस मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है। उत्राकन उसका प्रकर उदाहर है। साथियों आप सभी बिजनेश की दुनिया के दिगज हैं। और जो बिजनेश की दुनिया के लोग रहते हैं वो जरा अपने काम का स्वाट एनालिसिस करते हैं। आपकी एक्तम कंपरी की ताकत क्या है, कमजूरी क्या है, अउसर क्या है, चुनोतिया क्या है। और आप उसका आकनन करकर क्या अपनी आगे की रणनेती बनाते हैं। एक राष्ट के रुप में। आज हम भारत को लेकर ऐसी ही स्वाट एनालिसिस करें, तो क्या पुनते हैं। हमें चारों तरफ, एस्पिरेशन्स, ओप, सेल्फ कॉन्फिडेंस, इनोवेशन और अपरचुनिटी ही देखेगी। आपको आज देश में पॉलिसी डिवन गवनस दिखेगी। आपको आज पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए देश वाश्यों का मजबुत आगरत दिखेगा। आकांक्षी भारत आज अस्थिरता नहीं चाहता है। वो स्थीर सरकार चाहता है। हाल में हुए विदान सबा चुनाव में भी हमने यह देखा है। और उत्राघंडने लोगों ने पहले करके दिखाया है। जनता ने स्थीर और मजबुत सरकारों के लिए जनादेश दिया है। जनता ने गुड गवर्नेंस के लिए वोट दिया। गवर्नेंस के ट्रैक रिकॉर्ड के आधार पर वोट दिया है। आज भारत और भारतियों को दुनिया जिस उमीद और सम्मान से देख रही है। और अभी सभी उद्योग जगत के लोगों इस बात का जिक्र भी किया। हर भारतियों एक दाईत के रूप में इसे ले रहा है। हर देशवासी को लगता है कि विक्सित भारत का निर्मान उसकी अपनी जिम्मेदारी है। हर देशवासी की जिम्मेदारी है। इसी आत्म विश्वास का परणाब है कि कोरोना महा संकट और उद्यों के संकट के बावजूद भारत इतनी तेजी से विक्सित हो रहा है। आपने देखा है कि कोरोना वेक्सिन हो या फिर एकोनोमी पॉलिसी भारत ने अपनी नीतिया अपने सामर्थ पर भरोसा किया। उसी कारणाच भारत बाकी बड़ी अर्थववस्ताओं की तुलना में अलग ही लीग में दिखता है। राष्टियस्तर पर भारत की इस मजबूति का फाइदा उत्राखन समेट देश के हर राज्य को हो रहा है। साथियों इन परिस्तितियों में उत्राखन इसलिए भी विशेश हो और स्वाबा भी हो जाता है क्योंकि यहाँ डबल इंजिन सरकार है। उत्राखन में डबल इंजिन सरकार के डबल प्रयाफ चारों परब दिख रहा है। राज्य सरकार अपनी तरब से जमीनी सच्चाई को समझते विए यहां तेजी से काम कर रही है। इसके अलावा भारत सरकार की योजनाओं को हमारे वीजन को भी यहां की सरकार उतनी ही तेजी से जमीन पर उतारती है। आप देखिए आज भारत सरकार 21 सदी के आधुनिक कनेक्टिविटी के इंफ्रसेक्टर पर उत्राखण में अभूत्पुर्वा इंवेश्मेंट कर रही है। केंद्र सरकार के इन प्रयासों के बीच राज्य सरकार भी छोटे शहरों और गाउं कस्बों को जोडने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रही है। आज उत्राखण में गाउं की सडके हो या फिर चार दाम महामार इन पर अभूत्पुर्वा गति से काम चल रहा है। वो दिन दूर नहीं जब दिल्ली देहरादून एक्स्प्रेस वे से दिल्ली और देहरादून की दूरी धाई गंटे होने वाली है। देहरादून और पंतनगर के एरपोर्ट के विस्तार से एर कनेक्टिविटी ससक्त होगी। यहां की सरकार हैली टेक्सी सेवाओं को राज के भीतर विस्तार दे रही है। रिशिकेश, कर्ण प्रयाट के रेल लाइन से यहां की रेल कनेक्टिविटी ससक्त होने वाली। आधुनिक कनेक्टिविटी जीवन तो आसान बना ही रही है। यह बिजनेस को भी आसान बना रही है। इससे खेती हो या फिर टूरिजम हर सेक्टर के लिए नई संभावना एक खुल रही। logistics हो, storage हो, to travel और hospitality हो, इसके लिए यहां नए रास्ते बन रहे। और यह हर नया रास्ता, हर investor के लिए एक golden opportunity लेकर आया है। साथियों, पहले की सरकारों की approach थी, कि जो इलाके सीमा पर है, उन्हें ऐसा रखा जाए, कि access कम से कम हो। double engine सरकार ने इस सोच को भी बदला है। हम सीमा वर्ती गाउं को लास्ट विलेज नहीं, बलकि देश के फस्ट विलेज के रुपें बिट्सित करने में जुटे हैं। हमने inspirational district program चलाया, अब inspirational block program चला रहे हैं। ऐसे गाउं, ऐसे छेत्र, जो विकास के हर पहलू में पीछे थे, उन्हें आगे लाया जा रहा है। यानि हर investor के लिए उत्राखन में बहुत सारा ऐसा untapped potential हैं, जिसका आप जाजा से जाजा लाब उठा सकते। साथियों, double engine सरकार की प्रात्विकताओं का उत्राखन को कैसे double फायदा मिल रहा है। इसका एक उधारण टूरिजम सेक्टर भी है। आज भारत को देखने के लिए भारतियों और विदेश्यों दोनों में अभूत परो उत्सा देखने को मिल रहा है। हम पूरे देश में theme based टूरिजम सरकीट तयार कर रहे हैं। कोशिच यह है कि भारत के nature और heritage दोनों से ही दुनिया को परिजित कराये जाए। इस अभ्यान में उत्राखन टूरिजम का एक ससक्त ब्राण बनकर उभरने वाला है। यहां nature, culture, heritage सब कुछ है। यहां योग, आउरुवेट, तीज, adventure sports हर प्रकार की संभावना हैं। इनी संभावनाओं को explore कर रहा ह। और उन्हें अवसरों में बदलना ह। यह आप जैसे साथ्यों की प्रात्मिक्ता जरूर होनी चाहिए। और मैं तो ये कवर बात कहूंगा, यहां जो लोग आए हैं, उनको अच्छा लगे, बुरा लगे, लेकिन यहां कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके माद्यम से, उन तक तो मुझे बात पहुंचानी हैं, लेकिन उनके माद्यम से उन तक भी पहुंचानी हैं, जो यहां नहीं अमीर लोगों को कहना चाहता हूँ मिलियोनर, बिलियोनर से कहना चाहता हूँ हमारी हाँ माना जाता है, कहा जाता है जो शादी होती है वो जोड़े इश्वर बनाता है इश्वर ताए करता है जोड़ा बैस समझ नहीं पा रहा हूँ जोड़े जब इश्वर बना रहा है तो जोड़ा अपने जीवन की यात्रा उस इश्वर के चननों में आने के बजाए विदेश में जाकर कि क्यों करता है और मैं तो चाहता हूँ मेरे देश के नव जवानों को मेक इन इंडिया जैसे है न बैसे ही एक मूवमेंट चलना चाहिए बेड इन इंडिया शादी हिंदुस्तान में करो यह दुनिया के देशों में शादी कर ले यह हमारे सारे धन्ना से डाजकल फैस्टन हो गई है यहां कई लोग बैठे होंगे अब नीचा देखते होंगे और मैं तो चाहूंगा आप कुछ इंवेस्टमेंट कर पाओ न कर पाओ छोड़ो हो सकता है सब लोग न करें कम से कम आने वाले पांस साल में आपके परिवार के एक डेस्टिनेशन शादी उत्राखंड में करिए अगर एक साल में पांच हजार भी शादियां यहां होने लग जाए न नया इंफ्रसेक्टर खड़ा हो जाएगा दुनिया के लिए यह बहुत बड़ा वेडिंग डेस्टिनेशन मन जाएगा भारत के पास इतनी ताकत हैं मिलकर के ताय करें किये करना हो जाएगा इतना सामुर्थ है साथियों बदलते हुए समय में आज भारत में भी परवेर्तन की एक तेज हवा चल रही हुआ बीते दस वरसों में एक आकांक्षी भारत का निर्माण हुआ है देश के एक बहुत बड़ी आबादी थी जो भाव में थी बंचित थी वो असुविदाओं से जुड़ी हैं अब वो उन सारी मुसिबतों से निकल करके सुविदाओं के साथ जुड़ रही हैं नए अवसरों से जुड़ रही हैं सरकार की कल्यानकारी योजनाओं की वज़े से पांच साल में साड़े तेरे करोड से ज़्यादा लोग गरीबी से बहार आये हैं इन करोडों लोगों ने अर्थ व्यवस्ता को एक नई गती दी है आज भारत की भीतर कंजम्शन बेज एकोनामी तेजी से आगे बढ़ रही है एक तरफ आज नियो मिडल क्लास है जो गरीबी से बहार निकल चुका है जो नया नया गरीबी से बहार निकला है वो अपने जरूरतों पर ज्यादा खर्च करने लगा है दूतरी तरफ मिडल क्लास है जो अपनी आकांशों की पूरती पर अपनी पसंद की चीजों पर भी ज्यादा खर्च कर रहा है इसलिए हमें भारत के मिडल क्लास की पोटेंशल को समझना होगा उत्राखंड में समाज की ये शक्ति भी आपके लिए बहुत बड़ा मार्केट तैयार कर रही है साथियों में आज उत्राखंड सरकार को हाउस अफ हिमाले ब्राण लाउंज करने के लिए बहुत बहुत बदाई देता है ये उत्राखंड के लोकल उत्पादों को विदेशी बाजारों में स्थापित करने के लिए बहुत अभीनव प्रयास है ये हमारी बोकल फर लोकल और लोकल फर ग्लोबल की अवधारना को और मजबुत करता है इसे उत्राखंड के स्थानिय उत्पादों को विदेशी बाजारों में पहचान मिलेगी नया स्थान मिलेगा भारत के तो हर जिले हर ब्लॉक में ऐसे प्रोड़क्ट है जो लोकल है लेकिन उन में ग्लोबल बनने की संभावनाए है मैं अक्सर देखता हूँ कि विदेशों में कई बार मिट्टी के बरतन को भी बहुत स्पेशल बनाकर प्रस्तुत किया जाता है इस मिट्टी के बरतन वहां बहुत महंगे दामों मिलते हैं भारत में तो हमारा विश्व करमा साथी ऐसे अनेग बहत्रनी प्रोड़क्ट पारमपारी ग्रूप से बनाते हैं हमें स्थानिय उत्पादों के लिए इस तरह के महत्तों को भी समझना होगा और इनके लिए ग्लोबल मार्केट को एक्स्प्लोर करना होगा और इसलिए जो हाउस आप हमाले ब्रांड अब लेके आए है उसे मुझे एक व्यक्तिक अत्रुप से आनन का विश्य है मेरे लिए यहां बहुत कम लोग होंगे जिनकों साइट मेरे एक संकल्प के विश्य में पता होगा क्योंकि यह संकल्प कुछ ऐसे मेरे होते हैं उसमें आपको सिधा बेनिफिट साइट न दिखता हो लेकिन उसमें ताकत बहुत बड़ी है मेरा एक संकल्प है आने वाले कुछ समय में मैं इस देश में दो करोड ग्रामिन महिलाओं को दो करोड ग्रामिन महिलाओं को लगपती बनाने के लिए मैंने लगपती दीदी अभ्यान चलाया है दो करोड लगपती दीदी बनाना हो सकता है कठीन काम होगा लेकिन मैंने मन में संकल्प बना लिया यह हाउस अभ हमाले जो ब्रांच बनती है न तो मेरा जो दो करोड लगपती दीदाने बनाने का काम है न वो तेजी से इसमें बढ़ जाएगा और इसलिए भी मैं दन्यवाद करता हूँ साथियों आप भी एक बिजनेस के रुप में यहां के अलग-अलग जीलों में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें हमारी बहनों के सेल्फ हैल्फ गृूप्स हो एप्पियोज हो उनके साथ मिलकर नई संभावनों को तलास करें यह लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए एक अधभूत पांट्रसिप हो सकती साथियों इस बार लाल के लिए से मैंने कहा है कि विक्सिट भारत के निर्मान के लिए नेशनल करेक्टर राष्ट्रे चरित्र को ससकत करना होगा हम जो भी करें वो विश्व में स्रेश्ट हो हमारे स्टैंडर्ड दुनिया फोलो करें हमारी मैनिफेक्टरिंग जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट के सिद्धांद पर हो एक्सपर्ट ओरिएंटेड मैनिफेक्टरिंग कैसे बड़े हमें अब इस पर फोकस करना है केंद्र सरकार ने पियल आई जैसा एक महत्वा कांशिया भ्यान चलाया है इसमें ट्रिटिकल सेक्टर्स के लिए एक इको सिस्टेम बनाने का संकल्पस परस्ट दिखता है इसमें आप जैसे इस हाथियों की भी बहुत बड़ी भूमी का है ये लोकल सप्लाई चेन को हमारे MSM इसको मजबुत करने का समय है उस पर निवेश करने का समय है हमें भारत में ऐसी सप्लाई चेन विक्सित करनी है कि हम दूसरे देशों पर कम से कम निर्भर हो हमें उस पुरानी मानसिक्ता से भी बहार आना है कि फलाज अगर कोई चीज कम मिमत में उपलब्द है तो वहीं से इंपोर्ट कर दो इसका बहुत बड़ा नुकसान हमने जेला है आप सभी उद्यमियों को भारत में ही कैपेसिटी बिलिंग पर भी उतना ही जोड़ देना चाहिए जितना फोकस हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाने पर करना है उतना ही अधिक बल इंपोर्ट को घटाने पर भी देना है हम पंद्रा लाग करोड रुपिय का पैट्रोलियम प्रोड़क्ट हर साल इंपोर्ट करते हैं कोईला प्रजान देश होते हुए भी हम चार लाग करोड का कोईला हर साल इंपोर्ट करते हैं पिछले दस वर्षों में देश देश में दलहन और तिलहन इसके इंपोर्ट को कम करने के लिए अनेक प्रयास हुए है लेकिन आज भी देश को पंद्रा हजार करोड पे से ज़्यादा की दाले बार से इंपोर्ट करनी पड़ रही है अगर भारत दाल के मामले में आत्मंदेद बर होगा तो यह पैसा देश के ही किसानों के पास जाएगा सात्यों आज हम नूट्रिशन के नाम पर और मैं तो देखता हूँ कि सी भी मिडल क्राथ फैमिली के यहां बोजन के लिए चले जाएए उसके डाइनिंग टेबल पे है भाती भाती की चीजे पैकेट पड़े होते हैं विदेशों से आये हुए और वो पैकेज फूर का इतना फैशन बढ़ते हुए मैं देख रहा हूँ जब कि हमारे देख और उस पर लिख दिया ए प्रोटिन रिश है खाना शुरू अरे हमारे देश में मिलेट से लेकर दूसरे तमाम फूर है जो कहीं अधिक नुट्रीशियस है हमारे किसानों की मेहनत पानी में नहीं जानी चाहिए यहीं उत्राखंग में ही ऐसे आयूस है जुड़े और गनाइक फल सब्जिया जुड़े उत्मादों के लिए अनेर संभावना है एक किसानों और उदमियों दोनों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोल सकते हैं पैकेज फूर के मार्केट में भी हमारी छोटी कंपनियों को हमारे प्रोडस को ग्लोबल मार्केट तक पहुचाने में मैं समयता हूँ कि आप सभी को अपनी भूमी का निभानी चाहिए साथ्यों भारत के लिए भारत की कंपनियों के लिए भारत निवेशकों के लिए यह मैं समयता हूँ अभुत्पुर्व समय है अगले कुछ वर्षों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकॉनोमी बनने जा रहा है और मैं देश वाच्चियों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मेरी तीसरी टम में देश दुनिया में पहले तीन में होके रहेगा स्थीर सरकार, सपोर्टिव पॉलिसी सिस्टिम, रिफॉर्म से ट्रांस्फॉर्म की मान सिक्ता और विश्षीद होने का आत्म इश्वाद ऐसा सहियोग पहली बार बना है इसलिए मैं कहता हूँ, यही समय है, सही समय है यह भारत का समय है, मैं आपका आहवान करूँगा उत्रा खंड के साथ चलकर अपना भी विकास करिये और उत्रा खंड के विकास में भी सही योग बाजी जुरूर बनिये और मैं हमेशा कहता हूँ, हमारी यहां सालों से एक कलपा बनी हुई है बोला जाता है कि पहार की जवानी और पहार का पानी पहार के काम नहीं आता है पहार की जवानी और पहार का पानी पहार के काम नहीं आता है जवानी रोजी रोटी के लिए कहीं चली जाती है पानी बह करके कहीं पहुँच जाता है लेकिन मोदी ने ठान ली है अब पहार की जवानी पहार के काम भी आएगी और पहार का पानी भी पहार के काम आएगा इतनी सारी संभावनाए देख करके मैं संकल्प ले सकता हूँ कि हमारा देश हर कौने में सामर्त के साथ खड़ा हो सकता है नई उर्जा के साथ खड़ा हो सकता है और इसलिए मैं चाहूंगा कि आप सभी साथ ही इस अवसर का अधितम लाब उठाएं नीतियों का फाइदा उठाईए तरकार नीती बनाती है ट्रांस्परंट होती है हर एक के लिए खुली होती है जिसमें दम हो आ जाए मैदान पर फाइदा उठा ले और मैं आपको गारंटी देता हूँ जो बाते हम बताते हैं उसके लिए हम डट करके खड़े भी रहते उसे पूरा भी करते हैं आप सभी इस महत्पपुन अवसर पर आए हैं उत्राखन का मुझ पर विशेज अधिकार है जैसे कईयों ने बताया मेरे जीवन के एक पहलू को घर बनाने में इस धर्ती का बहुत बड़ा योगदान है अगर उसे कुछ लोटाने का अवसर मिलता है तो उसका आनंद भी कुछ और होता है और इसलिए मैं आपको निमंतरित करता हूँ आईए इस पवीत्र धर्ती की चरण मासे पर चल्डे करके चल पढ़िए आपकी विकास यात्रा में कभी कोई रुकावट नहीं आएगी ये इस भूमी के अशिरवाद है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत सुब कामना है